नमस्कार मेरे प्यारे किसान भाइयों, मैं आज आपके साथ कुछ बातें खरबूजा के बारे में शेयर करना चाहता हूँ। खरबूजा के लिए दोमट मिट्टी बहुत अच्छी रहती है। भारत में खरबूजे की खेती नवंबर से मार्च तक की जाती है। जिन क्षेत्रों में सर्दी और पाले का डर नहीं रहता, वहाँ नवंबर से दिसंबर में खेती की जाती है। जहाँ सर्दी पाले का डर रहता है, यानी कि उत्तरी भारत में, वहाँ खेती फरवरी, मार्च में की जाती है। खरबूजे की खेती करने के लिए सबसे पहले गोबर का उपयोग करें। गोबर के उपयोग के साथ जो किसान भाई ऑर्गेनिक खेती नहीं करता हो, वो उसमें पोटास, एसएसपी यानी सिंगल सुपर फास्फोरस और सल्फ़र का उपयोग करें। उसके बाद में सबसे पहले मिट्टी पलटने वाले हल का उपयोग करके जुताई करें। फिर दो तीन बार हेरो या कल्टीवेटर चलाएँ और मिट्टी को भुरभुरा कर लें। खरबूजे का बीज, पूसा सरबती, इस किस्म का विकास भारतीय कृषि अनुसंधान द्वारा किया गया है, जो हरी धारियाँ और जालीदार छिलके वाला होता है और इसका वज़न 800 ग्राम से एक किलो तक होता है। ये फ़सल लगने के, लगाने के 70 से 80 दिन में पक जाती है। ये एक हेक्टर के अंदर 160 क्विंटल पैदावार देती है। पूसा मधु, इस फल का आकार गोल और चपटा होता है। इसका छिलका पीला और चिकना होता है, हरी धारियाँ होती हैं। ये फ़सल 90 से 100 दिन लेती है। इसकी उपज एक हेक्टर में 130 से 160 क्विंटल होती है। हरा मधु, इस किस्म का विकास पंजाब कृषि विश्वविद्यालय लुधियाना ने किया है। ये पैदावार की दृष्टि में अति उत्तम है। प्रति हेक्टर 180 से 200 क्विंटल तक होती है, जो 90 से 100 दिन लेकर तैयार होती है। पंजाब सुनहरी, जो 80 दिन में पक जाती है, इसका फल 700 से 800 ग्राम का होता है। दुर्गापुर मधु, इस किस्म का विकास उदयपुर विश्वविद्यालय दुर्गापुर राजस्थान द्वारा किया गया है। इस फ़सल का विकास 90 दिन के अंदर तैयार हो जाती है और ये 170 क्विंटल के लगभग होती है प्रति हेक्टर। अर्का राजहंस, इस किस्म का विकास भारतीय बागवानी केंद्र बेंगलोर द्वारा किया गया है। इस फ़सल का आकार एक किलो से दो किलो तक होता है। ये भंडारण व यातायात अक्षमता में बहुत अच्छा रहता है। इसकी उपज 250 क्विंटल से 300 क्विंटल प्रति हेक्टर होती है। अर्का जीत, इस फ़सल का फल 400 ग्राम से 500 ग्राम का होता है। इसकी पैदावार 160 से 180 क्विंटल प्रति हेक्टर होती है। और कुछ नवीनतम किस्में M H W six Gujarat से छः सौ बासठ गुजरात, सात सौ चालीस नरेंद्र, हिसार मधुर शंकर, हिसार मधुर सोना, Swarna, Punjab M three, M four, Punjab hybrid. और आज हमारे हिंदुस्तान में हाइब्रिड का चलन ज़्यादा हो गया, इसलिए हाइब्रिड में नूनियो सीड्स की मृदुला, नूनियो सीड्स की Bobby Bobby farming, Trisha, Kundan, F one, Kohinoor, sunrise. इनकी उपज लगभग प्रति हेक्टर 300 क्विंटल के लगभग होती है और ये बायर नूनिया हंस मधुराजा एफ़ वन के नाम से है, एक सेमिनस का केसर है, सागर का कस्तूरी और सागर साठ, Janvi F one hybrid, United genetic का Drona, Shahani F sugar summer, all that grow का yellow, Nirmal N M M N twenty four, Kuniko का मिठा, ग्रीनफील्ड का गोल्डन ग्लोरी। ये हाइब्रिड किस्में हैं जो लगभग 80 से 100 दिन के अंदर लगाने के बाद में पककर तैयार हो जाती हैं। किसान को बीज की बुआई करते समय ध्यान देना चाहिए कि बीज से बीज की दूरी कम से कम एक फुट और लाइन से लाइन की दूरी कम से कम छः फुट। किसान भाइयों, हाइब्रिड में नूनियो सीड्स का अच्छी पैदावार देने वाला बॉबी और इसका मुस्कान जो नूनिया सीड्स का है, फिर आता है बायर नूनिहम्स का मधुराजा एफ़ वन के नाम से, फिर अच्छी पैदावार देने वाला सेमिनस कंपनी का केसर और सागर कंपनी का कस्तूरी। तो मेरे किसान भाइयों, जिन किसान भाइयों को खरबूजा लगाना है वो अगर सर्दी से बचा सको तो उत्तरी भारत में भी दिसंबर में आप खेती कर सकते हो। तो मेरे किसान भाइयों, आप खरबूजा लगाएँ, थोड़ी थोड़ी फसल, हर फसल लगानी चाहिए। किस समय किस फसल का भाव आ जाए ये हमारे लिए लाभदायक रहता है। इसलिए मेरे किसान भाइयों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। धन्यवाद किसान भाइयों।